Pregnancy conceive करना पहले ज़माने में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक बात नहीं होती थी, लेकिन अब के ज़माने में आपको पता है कि अगर महिला की शादी हुई है और एक साल के अंदर अंदर वो कंसीव करना चाहती हैं तो कई बार उनको एक साल से ज़्यादा सिर्फ और सिर्फ ट्राई करते हुए हो जाता है और बेबी कंसीव नहीं होता है, अगर वो नेचुरली ट्राई करना चाह रही हैं तो। तो एक साल के बाद आपको डॉक्टरी मदद लेने की आवश्यकता होती है। लेकिन बहुत सारी ऐसी भी महिलाएं होती हैं जिनको 35 साल 40 साल के आसपास हो रहा है उनके एज, उस टाइम पे उनको छः महीने के अंदर अंदर ही अपने डॉक्टर विजिट ज़रूर ले लेना चाहिए ताकि pregnancy में ज़्यादा परेशानी आपको ना हो। लेकिन क्या आप समझ सकते हैं कि पहले के ज़माने में और आज के ज़माने में इतना बड़ा डिफरेंस क्यों है? अगर डिफरेंस की बात की जाए तो पहले की जो लाइफ स्टाइल थी वो बिल्कुल अलग थी, आज की जो लाइफ स्टाइल है वो बिल्कुल अपोजिट है, मतलब एकदम कंप्लीट अपोजिट है। अब होता क्या था कि पहले महिलाओं के इतने ज़्यादा शारीरिक वर्क रहते थे, बहुत ज़्यादा एक्टिविटीज़ हुआ करती थी और सही टाइम पे उनकी शादियां होती थी, सही टाइम पे बच्चे भी होते थे, यानी कि फर्टिलिटी एज में पूरे टाइम जो उनके रिप्रोडक्टिव अंग हैं वो वर्क करते रहते थे और कभी भी कोई हार्मोन के इश्यूज नहीं होते थे। आपने हार्डली ही किसी से सुना होगा कि आज से बीस साल पहले कोई पीसीओडी का शिकार हुआ भी होगा या किसी को दिक्कत आई होगी pregnancy conceive करने में। इनफैक्ट जब महिला की शादी होती थी उसके एक से दो साल के बाद ही जो बहुत सारे लोग हैं एक्सपेक्ट भी करने लगते थे कि अब pregnancy इनकी हो जाएगी और हो भी जाती थी। और इनफैक्ट एक दो बच्चे नहीं बल्कि चार से पांच बच्चे या उससे भी ज़्यादा बच्चे हुआ करते थे, वो भी बिल्कुल नॉर्मल डिलीवरी। तो ये इतना बड़ा डिफरेंस कहाँ आ रहा है? पहले की लाइफ स्टाइल और अब की लाइफ स्टाइल में इतना बड़ा डिफरेंस कैसे आ गया? तो बहुत सारी महिलाएं आज भी कहेंगी कि आज भी हम लोग बहुत ज़्यादा अच्छे से वर्कआउट करती हैं या फिर उनकी हेल्दी लाइफ स्टाइल है, लेकिन हेल्दी लाइफ स्टाइल और पूरी तरह से वर्कआउट करना, इन दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है। अगर आप एक घंटा सुबह में एक्सरसाइज भी करती हैं तो आपकी फर्टिलिटी इंप्रूव हो सकती है, लेकिन जो आपकी डाइट है जिसको आप हर दिन कंज्यूम कर रही हैं उसकी वजह से भी कई बार आपकी इनफर्टिलिटी में प्रॉब्लम आती है। अब होता क्या है कि पहले इतने ज़्यादा जंक फूड का चलन नहीं हुआ करता था, बिल्कुल घर का देसी खाना महिलाएं खाती थीं और घर के बहुत सारे काम करती थीं। लेकिन अब महिलाएं काम करती हैं, बहुत ज़्यादा काम करती हैं, वर्क का बहुत ज़्यादा लोड लेके अपने सर पे भी लोड लेके चलती हैं और शरीर के ऊपर भी लोड लेके चलती हैं, लेकिन वो बेसिकली वो फिजिकल एक्टिविटीज़ के रूप में कम होता है, बल्कि मेंटल एक्टिविटीज़ ज़्यादा होती हैं। जो ये जो मेंटल एक्टिविटीज़ है और जिस टाइम पे आप अपने शरीर को बहुत ज़्यादा वर्कआउट नहीं कर रही हैं तो होता क्या है कि पेट के आसपास की चर्बी आपकी थोड़ी सी जमा, उसका डिपोजिशन ज़्यादा होता है। और जिन महिलाओं को अगर अर्ली एज में अगर उनके पेट की चर्बी ज़्यादा बढ़ी हुई सी होती है, वो आगे जाके रिप्रोडक्टिव अंगों में काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आती हैं। बहुत सारी महिलाएं ऐसी भी होती हैं जब अगर वो टेस्ट कराती हैं तो पता चलता है कि ट्यूब्स में ब्लॉकेजेस आई हैं। तो ये ब्लॉकेजेस कहाँ से आ रहे हैं, क्यों हो जा रहे हैं, और आपको यकीन नहीं होगा बीस बीस पच्चीस साल की लड़कियों को पीसीओडी की समस्या हो रही है, उनके चेहरे पे अनवांटेड हेयर हो रहे हैं, एक्ने हो रहा है, बड़े बड़े से पिंपल हो रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा उनको बहुत ही चिड़चिड़ा महसूस होता है, इतना ज़्यादा स्ट्रेस फील होता है। तो इन सब का कारण यही होता है कि पहले और आपकी लाइफ स्टाइल में ज़मीन आसमान का अंतर है। इस अंतर को अगर आप कम करना चाहती हैं, ये बात तो सही है कि बैक वो चीज़ें बिल्कुल रिवर्स नहीं हो सकती हैं, आप पहले के ज़माने की है नहीं तो वो किस तरह से वो आप बन जाइएगा, लेकिन कुछ ऐसी लाइफ स्टाइल में चेंजेस करके भी आप अपनी फर्टिलिटी को बूस्ट कर सकती हैं। मैंने हर एक वीडियोस में आपको बताया है कि हेल्दी लाइफ स्टाइल जो भी महिलाएं या पुरुष अपनाते हैं उनके फर्टिलिटी का जो रेट है वो काफ़ी सक्सेस होता है, जल्दी से जल्दी pregnancy रुकती है। तो आपको बेसिकली क्या करना चाहिए, तो बेसिकली आपको पूरे बॉडी का ब्लड सर्कुलेशन को अच्छा मेंटेन करना है। अगर आप एक्सरसाइज करती हैं तो फोकस करें कि आपके सीने के लेके सीने के पास का जो हिस्सा है वहां से लेके पेट तक का या आपके निचले अंगों तक का जो पूरा बॉडी का जो पार्ट है उनका सर्कुलेशन या उनका मूवमेंट होना ज़रूरी है। अगर मान लीजिए कि आप हैंड के एक्सरसाइजेस कर रही हैं, पैर के एक्सरसाइजेस आपने कर लिए, लेकिन ये दोनों पार्ट तो बिल्कुल कवर नहीं हो पाया, तो जो फैट का डेपोजिशन है वो ज़्यादा से ज़्यादा आपके बेली फैट पे होता है। तो कोशिश करें कि अगर सिंपल अगर आप झाड़ू ही लगा रहे हैं तो बैठ करके झाड़ू लगाइए, पोछे लगाइए, ताकि जो आपका जो बीच वाला अंग है जहाँ पर फैट का डिपोजिशन ज़्यादा होता है, पेट बहुत जल्दी जल्दी निकल जाता है। और इनफैक्ट मेरी भी डिलीवरी के बाद इतनी ज़्यादा पेट निकली हुई है, मैं कुछ भी कर रही हूँ उसका असर पेट के ऊपर बहुत ही कम पड़ता है। तो ऐसे केस में ज़रूरी है कि आप अपने बेली फैट को जितना कंट्रोल रखिएगा उतना आपके प्रेग्नेंट होने के चांसेस बनते हैं। अब ये बातें आपको लगेगा कि एक्सरसाइज करना और पेट का फैट कम करना, क्योंकि ये जितने भी रिप्रोडक्टिव अंग है आपको पता है कि at the middle of the body ये लोकेटेड होता है, तो उसके ब्लड के सर्कुलेशन के लिए आपको वहाँ के एक्सरसाइजेस को फोकस करना ज़रूरी है। अब जैसे बहुत सारे फर्टिलिटीज योगाज हैं, आपको योगासन को ज़रूर ट्राई करना चाहिए, क्योंकि योगासन आज से नहीं बल्कि बहुत समय से प्रचलित है, हमारे भारतीय सभ्यता के अंदर भी आता है। योग आप ज़रूर इंक्लूड करें, जिससे कि पूरे बॉडी का सर्कुलेशन काफ़ी अच्छा बनता रहेगा। ब्लड सर्कुलेशन जितना अच्छा रहेगा उतना महिलाओं को कभी भी period की समस्या नहीं आएगी। जिन महिलाओं को रुक रुक के period आते हैं, कुछ महिलाओं के बहुत लंबे लंबे period आते हैं, किन्हीं किन्हीं को जल्दी period आ जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेसफुल लाइफ लगती है, लिबिडो बहुत कम हो रही है, तो ये सब का एक बेहतर उपाय है कि आप योगासन को अपने लाइफ स्टाइल में ज़रूर इंक्लूड करें। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है आपकी डाइट को लेके, तो डाइट में भी आप जंक फूड वगैरह ना लेंगे तो वो ज़्यादा बेहतर है। जितना घर का खाना जो कि बिल्कुल नॉर्मल हेल्दी खाना जो जो आपके बैकग्राउंड से बनता है, मान लीजिए कि आप इडली डोसा ही खाते हैं तो आप इडली ही खाइए, लेकिन उसकी क्वांटिटी का ख्याल रखें। आप चावल दाल खाती हैं तो उसकी क्वांटिटी का ध्यान रखें, लेकिन बाहर की चीज़ें का इस्तेमाल आप जितना कम से कम करिएगा। कॉफ़ी या कोल्ड कॉफ़ी, बहुत सारी चीज़ें आपको बहुत सारी एन नंबर ऑफ रेसिपीज़ मिलेंगी, लेकिन उनको ट्राई करने के पहले आप ये देखिए कि उसकी बनाने की विधि क्या है। बहुत ज़्यादा ऑयल का इस्तेमाल या बहुत ज़्यादा तेल मिर्च मसालों का इस्तेमाल तो नहीं हो रहा है, तो उन सब का ख्याल रखें और ख़ुद से कुकिंग करें या फिर आप उस चीज़ का सिलेक्शन करें जिसके बारे में आपको पता है कि किस तरह का फूड का सिलेक्शन आपकी बॉडी के लिए अच्छा होगा। तो इन सारी चीज़ों के ऊपर ध्यान दें। और last but not the least, आपकी इनफर्टिलिटी को बहुत ज़्यादा हैम्पर करती है स्ट्रेस। पहले के ज़माने में और अब के ज़माने में एक बेसिक डिफरेंस है कि स्ट्रेस का लेवल बहुत ज़्यादा होता है।
पहले जॉइंट फैमिली हुआ करती थी जहाँ पर आपको पता है कि सब कोई आपकी हेल्प करने के लिए होते हैं, लेकिन यहाँ पर अकेले आपको सब कुछ करना होता है। घर के, ऑफिसेज के, सबके काम आपको अकेले करने हैं, बच्चों को भी संभालना है, या फिर अगर आपका baby अभी कंसीव नहीं हुआ है उसके पहले भी बहुत सारे ऐसे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होते हैं जिसकी वजह से एन नंबर ऑफ स्ट्रेस के जो कारण होते हैं आपके दिमाग पे चलते रहते हैं, जिसकी वजह से पूरे टाइम पूरे टाइम एक महिला काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेसफुल लाइफ को व्यतीत करती हैं। तो जितना ज़्यादा स्ट्रेस अगर आप अपने दिमाग में लेकर के चलिएगा उतना आप फर्टिलिटी से दूर होती जाएगा, pregnancy conceive करना उतनी ही ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो सकती है। होपफुली आपको आज इस video में सारी बातें समझ में आ गई कि कौन-कौन सी चीज़ें हम कहाँ पर गलती कर रहे हैं, उसको आप एक बार ध्यान से बैठ करके समझ के स, स, मतलब आप इसको रेट्रोस्पेक्शन करिए कि आप जो भी चीज़ें कर रहे हैं आपको ये नहीं करी हूँ कि सडन आपके बॉडी में एकदम चेंजेस आ जाएंगे। आप हर एक दिन को पकड़ के चलिए कि इस दिन, जैसे कि एक डे वन को आप पकड़ के चलिए कि इस दिन मुझे ये गलती नहीं करनी है, या फिर जो आप गलतियां कर रहे हैं उसको धीरे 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 करके रेक्टिफाई करना स्टार्ट कर दें। एक ऐसा टाइम आएगा जहाँ पर अंडे की भी की, की भी क्वालिटी बहुत अच्छी हो जाएगी, या फिर जो आपकी लाइफ स्टाइल है वो हेल्दी हो जाएगी, तो pregnancy conceive करना इतनी बड़ी मुसीबत या इतना बड़ा क्वेश्चन नहीं बनेगा।